हेई गाइज हाव और यॉल मेरा ना में रहमन दीप सिंग स्वागत आपका मेरे चनल अफल्म के अंदर गाइज जैसा कि आप लोग जानते कि मैं देली में CACCM में इंटर आज फाइनल लेवल के लौ की फेकल्टी हूं लौ पढ़ाता हूं मैं और हमारी पेंटर्स मोड में ह पढ़ पाते नहीं आ पाते तो पेंडर्स अवेलेबल कर दी में बात आज किस टॉपिक पर लेके जा रहा हूं कि आज मैं बात करूंगा एक CMA student को stipend कितना मिलता है तो सर इसकी दो केटगरी बना देती है एक फर्म एक अधर देन फर्म अधर देन फर्म मतलब कंपनी या अ अगर आप फर्म में ट्रेनिंग करते हैं और आपको पता है आपकी आर्टिकल चिप तीन साल की है लेकिन six months की आपको mandatory है पहले करना उसके बाद final दे सकते हो देन उसके बाद धाई साल की बनने के बाद भी कर सकते हो तो आपका अगर आप किसी CMA firm में आर्टिकल चिप करते हो तो आपका जो पहले साल stipend होगा वो होगा 2000 minimum minimum second year 3000 third year 4000 वो अलग बात है कि अगर आज की देट में इतना लोग नहीं देते हैं आपको minimum 5-6000 मिल जाएगा लेकिन ICMAI के नौम्स यह है अगर मैं बात करो आप किसी company में job करते हो या other organization में job करते हो other than firm firm को छोड़ क्योंकि firm के इसकी नौम तो वह ही है 2003 चार यार तीन साल मिलाकर अगर पर मन्त है और अगर मैं बात करूं आप लोगों से कि आप किसी company में job करते हैं इसकी दो category बना देते हैं एक metro cities एक other than metro cities तो अगर मैं यहां पर बात करूं तो आपका अगर में job करते हो तो आपको जो stipend मिलेगा companies के अंदर वो मिलेगा first year में 10,000 minimum वो भी second year में 12,500 third year में 15,000 मैं एक चीज़ बता दू इतना minimum stipend किसी भी institute ने प्रिस्क्राइब नहीं कर रखा ना तो CES ने या CAA वालोडे ना ICI ने ना ICSI ने सरफ आपके institute ने किया है इतना minimum stipend प्रिस्क्राइब और अगर मैं बात करूं आपका other than metro cities में अगर आप किसी company वगारा में other organization में job करते हो आर्टिकल्शिप करते हो ट्रेनिंग करते हो तो आपको पहले साल मिलेगा 8000 सेकिंड यर मिलेगा 10,000 थर्ड यर मिलेगा 12,000 इसका मतलब इसका में आपको और जो मैंने बताई यह minimum है अगर company जेना चाहे तो स्यादा मैक्सिम दे सकती है सेम फर्म के लिए minimum इतना है अगर फर्म भी सजाद देना चाहे तो दे सकती है और यह जितने मैंने बताई यह per month basis में है और ऐसे निए कि मैं 8,000 पर राइनम बोल रहा हूं यह मन्तली बेचित है 10,000 इतना ना CS वाले देते ना CA वाले देते तो आपको अपने stipend का डिए अपता लगा होगा हलाकि आपको बता दू कि आपका stipend पहले कम हुआ करता था था यह होता सब रहना कि आपके कहा में पहले होता थाज यह से यहर में जो कर आच आ फंधिक छेंटन करते हो तो फोर्ट और थेoin ठोलन फाइंड 003 आपका fift in वनन्त इंशिम अगर यहाब अधर दें में जॉब करते कंपनी वागरा में लेकिन वह में नहीं है वह कंपनी है तो वहाँ पर आपका आठ एर पहले साल में सेकेंड दस एर थर्ड एर में बारा जाए आपको एक चलेगी होगी इसी तरीके से वीडियो को प्यार देते रहें कीप लविगें कीप सब्सक्राइब कर देना साथ में बैल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आपको मेरे न्यू न्यू वीडियो की नुटिफिकेशन बिलती रहे थैंक्स लॉट बबाए